excel में देख सकते हैं मैंने आपके लिए एक फॉर्मेट बना के रखा है सेल्स रिपोर्ट का। अब जैसे मैं यहाँ पे कोई भी एंट्री करने के बाद यहाँ पे जैसे मैं इस सेव वाले बटन पे क्लिक करूँगा तो आपका डेटा सीट वन से सीट वन से ट्रांसफ़र होके आपके आपके इस सीट टू पे जाके ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। चलिए ये कैसे काम करता है मैं आपको एक एग्जांपल दे के दिखाता हूँ, मैं आपको एक एंट्री करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे कोई भी डेट का एंट्री कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ दस अगस्त दो हज़ार तेईस। मैं कस्टमर का नाम लिख लेता हूँ, जो भी नाम है, प्रोडक्ट मैं लिख लेता हूँ जो भी प्रोडक्ट लिया गया उसके द्वारा, और मैं यहाँ पे सिटी मेंशन कर देता हूँ और यहाँ पे जितना क्वांटिटी परचेज किया गया वो क्वांटिटी डाल देता हूँ और यहाँ पे मैं रेट मेंशन कर देता हूँ। अब ये एंट्री करने के बाद जैसे मैं इस सेव वाले बटन पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं यह डेटा क्या हो गया होगा ना, सीट टू पे जाके यहाँ पे सेव हो गया होगा और आपका यहाँ पे ये फॉर्मेट भी खाली हो गया। मैं फिर से एक एंट्री करके आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं फिर से ले लेता हूँ दस अगस्त दो हज़ार तेईस, मैं कस्टमर का नाम लेता हूँ यहाँ पे, कस्टमर द्वारा जो भी प्रोडक्ट लिया गया मैं उस प्रोडक्ट को मेंशन करता हूँ यहाँ पे, और जिस सिटी में लिया गया उस सिटी का नाम मैं मेंशन कर देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद जितना क्वांटिटी लिया गया वो, और उसके बाद मैं उसका रेट मेंशन कर देता हूँ। और जैसे ही इस सेव के बटन पे क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे आपका रिकॉर्ड खाली हो चुका है और आपका जो भी रिकॉर्ड था, आपका जो भी रिकॉर्ड होगा वो सीट टू पे जाके यहाँ पे सेव हो चुका होगा। तो मैंने कैसे इसे तैयार किया है, चलिए आज के वीडियो में आपको यही सिखाने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने सेम डेटा रखा है यहाँ पे, जैसा डेटा पे मैंने आपको समझाया था। तो सबसे पहले करना कुछ नहीं है, आपको इस वर्कबुक में एक नया वर्कशीट इंसर्ट कर लेना है। जैसा कि आपने देखा तो वहाँ पे मेरे पास दो सीट था। अब सिंपली सीट वन पे आते हुए मैं इस हेडिंग को यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ और सिंपली मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे कॉपी करने के बाद कुछ नहीं करना, आपको नेक्स्ट सीट पे जाना है और कर्जर को एक्टिवेट करते हुए आप जहाँ पे भी डेटा को रखना चाहते हैं कर्जर एक्टिवेट करते हुए सिंपली आपको पेस्ट नहीं करना है, यहाँ पे पेस्ट के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और आपको पेस्ट स्पेशल पे जाना है और यहाँ पे ट्रांसपोज ऑप्शन को ऑन करते हुए सिंपली आपको ओके कर लेना है। अब थोड़ा सा इसके कॉलम के विड्थ को हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे एडजस्ट करने के बाद कुछ नहीं करना है। वहाँ पे देखा था मैंने हेडिंग भी लिया था, वहाँ पे आप जो भी हेडिंग देना चाहते हैं यहाँ पे हेडिंग आपको सिंपली टाइप कर लेना है। तो हेडिंग टाइप करने टाइप करने के लिए सिंपली मैं इस रॉ को सेलेक्ट करता हूँ, मर्ज एंड सेंटर करता हूँ और यहाँ पे जो भी आपका हेडिंग है, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिया था हिंदुस्तान, हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड, मैं यहाँ पे सिंपली हेडिंग टाइप कर देता हूँ और यहाँ पे समस्तीपुर ले लेते हैं। अब थोड़ा सा इसको सजाने के लिए मैं थोड़ा सा इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, थोड़ा सा फॉन्ट साइज इसका बड़ा कर देता हूँ, बैकग्राउंड में कोई भी कलर डाल देता हूँ, मैं सेम कलर ले लेता हूँ, फॉन्ट कलर वाइट करता हूँ और यहाँ पे सिंपली मैं ऑल बॉर्डर कर देता हूँ। अब इतना करने के बाद सिंपली आपको जाना है पहले सीट पे और यहाँ पे सबसे पहले एक एंट्री आपको कर लेना है। एंट्री कैसे करना है, मान लीजिए मैं यहाँ कुछ भी डाल देता हूँ, जैसे मान लीजिए टेन अगस्त ले लेता हूँ मैं यहाँ पे और टू थाउजेंड थर्टी ले लेता हूँ। यहाँ पे एक एंट्री करना ही होगा आपको, गणेश। अब मान लीजिए मैं जो भी प्रोडक्ट का लेना चाहता हूँ नाम नाम ले लेंगे यहाँ पे, सिटी जो भी आपका यहाँ पे सिटी टाइप कर लेना है आपको सिंपली, और सिटी टाइप करने के बाद जो भी क्वांटिटी है क्वांटिटी डाल देंगे और यहाँ पे कुछ भी रेट डाल देंगे। अब थोड़ा सा मैं इसके अलाइनमेंट को सेट कर देता हूँ, यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ सिंपली और सेंटर अलाइनमेंट कर देता हूँ। अब करना कुछ नहीं, इसके बाद आपको सिंपली जाना है व्यू टैब पे, और व्यू टैब पे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं माइक्रोज नाम का आपको एक ब्लॉक दिख रहा होगा और इस माइक्रोज ब्लॉक में आपको माइक्रो नाम का ऑप्शन दिख रहा होगा। मैं सिंपली इस माइक्रो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा रिकॉर्ड माइक्रो। अब रिकॉर्ड माइक्रो पे क्लिक करना है, कुछ नहीं करना है, यहाँ पे माइक्रो का कोई भी नाम दे देना है। जैसे मान लीजिए मैं इस माइक्रो का नाम ले लेता हूँ सेव डेटा। मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ, माइक्रो का जब भी आप नाम लिखते हो तो उसमें स्पेस, स्पेस नहीं लगाया जाता है, आपको सिंपली शिफ्ट के साथ अंडर स्कोर लेना है। आपका हाइफन का जो चिन्ह है, जैसे आप शिफ्ट के साथ हाइफन लीजिए तो उसको अंडर स्कोर पढ़ते हैं हम लोग। सिंपली मैं इस, इसका नाम ले लेता हूँ माइक्रो का सेव डेटा। अब कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको ओके करना है। अब जैसे ओके कीजिए, आप जो जो एक्टिविटी यहाँ पे करते रहेगा आपका माइक्रो उस एक्टिविटी को रिकॉर्ड करता रहेगा। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले जो भी मैंने यहाँ पे एंट्री किया उस एंट्री को मैं सेलेक्ट करता हूँ और सिंपली मैं होम पे जाते हुए इसको कॉपी कर लेता हूँ। अब आपको करना कुछ नहीं, आपको नेक्स्ट सीट पे जाना है और यहाँ पे कर्सर रखते हुए आपको पेस्ट के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना और पेस्ट स्पेशल चले जाना है और यहाँ पे ट्रांसपोज ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए सिंपली आपको ओके कर लेना है। अब थोड़ा सा मैं कॉलम विड्थ को बढ़ा देता हूँ, चूँकि यहाँ पे कॉलम विड्थ कम है इसलिए डेट प्रॉपर नहीं दिख रहा है, तो मैं कॉलम विड्थ को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। अब सिंपली इस रॉ को आपको सेलेक्ट करना है और इस पर आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको एक रॉ इंसर्ट कर लेना है। यहाँ पे सिंपली इंसर्ट पे क्लिक कीजिएगा, एक ब्लैंक रॉ यहाँ पे इंसर्ट हो जाएंगे। आपको रॉ इंसर्ट करने के बाद कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सिंपली मैं इसके कलर को हटा देता हूँ। अब यहाँ पे कर्सर कहीं भी क्लिक कर लें और आपको सीट वन पे जाना है और सीट वन पे जाने के बाद फिर से इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करते हुए सिंपली आपको डिलीट बटन प्रेस करना और फिर से कर्सर को इस डेट वाले सेल पे रख देना है। अब आपको अब आपको फिर से व्यू टैब जाना है और व्यू टैब जाने के बाद माइक्रो पे जाना है और आपने जो भी माइक्रो स्टार्ट किया था उसको यहाँ पे स्टॉप कर देना है। अब आपने देखा था यहाँ पे एक बटन भी है। अब अगर आप चाहो तो सीट थ्री पे जाके आपने जो ये एंट्री किया है इस एंट्री को यहाँ से होम पे जाके डिलीट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। आपको सिंपली इस रॉ को डिलीट कर लेना है। अब मैं सीट वन पे आता हूँ। यहाँ पे आपने देखा था यहाँ पे एक सेव नाम का बटन भी था, तो सिंपली इसके लिए हम लोग इंसर्ट टैब पे चलते हैं, सेव पे चलते हैं। आपको जो भी शेप पसंद है उस शेप को हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और सिंपली मैं इसे यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। ड्रॉ करने के बाद हम लोग फॉर्मेट पे जाते हैं शेप के लिए। मान लीजिए मैंने रेड कलर लिया था तो मैं रेड ही ले लेता हूँ और आउटलाइन में जाके नो आउटलाइन कर लेता हूँ और थोड़ा सा शेप इफेक्ट कोई भी डाल देता हूँ यहाँ पे। अब इसमें टेक्स्ट लिखने के लिए सिंपली आपको इस शेप पे राइट क्लिक करना और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा एडिट टेक्स्ट, इस पर क्लिक करना और मान लीजिए मैं इसका नाम ले लेता हूँ सेव डेटा। अब जो भी नाम लेना चाहते हैं नाम ले लेंगे। अब इस सेव डेटा वाले टेक्स्ट को सेलेक्ट करते थोड़ा सा होम पे जाके इसके लेटर साइज को हम लोग बड़ा कर देते हैं यहाँ पे, और बड़ा करने के बाद थोड़ा सा इसे मैं बोल्ड कर देता हूँ। अब थोड़ा सा मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। अब आपने जो माइक्रो रिकॉर्ड किया था उस माइक्रो को यहाँ पे असाइन करना होगा। तो असाइन करने के लिए सिंपली इस शेप को सेलेक्ट करेंगे और इस पर राइट क्लिक करेंगे और जैसे राइट क्लिक करें तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा असाइन माइक्रो। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और आपने देखा था माइक्रो का नाम मैंने लिया था सेव डेटा, सिंपली इसको सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। अब डेटा को थोड़ा सा खूबसूरत दिखाने के लिए आपको सिंपली व्यू टैब पे जाना है और व्यू पे जाने के बाद ग्रिड लाइन्स पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ग्रिड लाइन्स पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आपका ग्रिड लाइन्स हट जाएगा। अब यहाँ पे मैं कोई भी एंट्री करके दिखाता हूँ यहाँ पे, और जैसे मैं एंट्री करूँगा और जैसे सेव बटन पे क्लिक करूँगा तो आपका डेटा सीट वन से जाके नेक्स्ट सीट पे ट्रांसफर होते हुए सेव हो जाएगा। चलिए मैं एंट्री करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। चलिए मैं कोई भी एंट्री ले लेता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ अजय, और जो भी प्रोडक्ट अजय के द्वारा लिया गया, मान लीजिए मैं ले लेता हूँ मॉनिटर, और सिटी ले लेता हूँ मान लीजिए दरभंगा, क्वांटिटी जो भी लिया गया और जो भी इसका रेट है। जैसे रेट डालने के बाद आप देख सकते हैं मैं जैसे ही सेव बटन पे क्लिक करता हूँ देख सकते हैं डेटा यहाँ से जाके सीट टू पे जाके सेव हो गया और आपका ये पूरा का पूरा फॉर्मेट भी ब्लैंक हो गया। चलिए मैं नेक्स्ट सीट पे चल के दिखाता हूँ, तो देख सकते हैं यहाँ पे डेटा आके रिकॉर्ड हो चुका होगा। तो इस प्रकार आप जितना एंट्री करना चाहते हो उतना एंट्री आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। मैं एक और एंट्री करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए जिस प्रकार सिंपली एंट्री करना है आपको, जो भी नाम लेना है नाम सिंपली टाइप करना है, जो भी प्रोडक्ट लिया गया है उस कस्टमर के द्वारा उस प्रोडक्ट को मैंशन करेंगे हम लोग यहाँ पे, और प्रोडक्ट मेंशन करने वाला कुछ नहीं करना, जिस सिटी में इस प्रोडक्ट को बेचा गया उस सिटी का नाम ले लेंगे। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सीतामढ़ी, और जितना क्वांटिटी लिया गया उतना क्वांटिटी डालेंगे, और जो भी इस प्रोडक्ट का रेट है रेट डालते हुए सिंपली कुछ नहीं करना, आपको सिंपली एक बार यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। जैसे सेव पे क्लिक किया तो डेटा यहाँ से उठ के आपके नेक्स्ट सीट पे जाके वो ऑटोमेटिक सेव हो गया होगा। तो इस प्रकार आप अपने डेटा को one sheet to another sheet transfer करके सेव कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए एवं इसी प्रकार के वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.